Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मेरे 2 year old baby का daily routine, जिसमें मैं कुछ हेल्दी recipes आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। कुछ tips आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए।
ये नहीं आ रहे। तो गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग जान। सुबह हो गई। गुड मॉर्निंग। ओ इतना बड़ा मुंह क्या?
नहीं नहीं
सुबह उठते ही नहीं? नहीं क्यों बेटा? पी नहीं जाना आपको?
नहीं
potty नहीं जानी?
नहीं
ब्रश नहीं करना?
नहीं
तो क्या करना है?
नहीं
बाल गंदे हो रहे हैं आपके। ओहो देखो देखो को, कौन बच्चा सुबह उठते बोलता है नहीं नहीं करना है और मेरे हेयर गंदे हो रहे हैं। कहते हैं
नहीं
क्यों बेटा? पी नहीं किया ना आपने, पूरी रात निकल गई, अब तो पी कर लो मेरी जान।
नहीं
पी नहीं लग रहा आपको? नहीं लग रहा है?
करिया पापा ठाट करिया।
पापा के साथ कर लिया? अभी तो आप जग गई हो, पापा के साथ कब कर लिया? कब किया पापा के साथ? झूठ जी झूठ भी बोलते हो आप। किसको प्यार करते हो आप?
पापा मम्मा।
पापा मम्मा को।
जगने के बाद में पहला काम ये जो करता है वो ये कि भगवान को इससे जय करवाती हूँ। उसके बाद में मैं इसे गुनगुना पानी पिलाती हूँ। पानी पीने के बाद में इसे वॉशरूम लेके जाती हूँ, पी करवाती हूँ। पी करने के बाद में ये ब्रश करता है और आज के लिए खुद इंडिपेंडेंट हो गया, खुद से ज़्यादा करने की कोशिश करता है।
करो बंद करो नल, वापस ब्रश। अब करो क्लीन फेस, नल बंद करो, बंद। अब फेस क्लीन करो, बस। अब कुला करो, तब तो हो ही गया। चलो
यहाँ पे मैंने इसे पी करवा दिया, ब्रश करवा दी। potty इसने अभी नहीं की, milk लेने के बाद में ये कर लेगा potty। तो अभी आज मैं milk में इसके लिए बनाना शेक बना रही हूँ, milk with banana. और milk में मैं कुछ ना कुछ डिफरेंट ट्राई करती रही, तो कभी milk प्लेन दे रही थी, कभी बॉर्नविटा, कभी बनाना, कभी मैंगो, तो कुछ ना कुछ ऐड करके मैं इसे देने की कोशिश करती हूँ कि थोड़ा बहुत ये पी ले। यहाँ पे मैंने इसके लिए 1 ग्लास बनाया, पर ये 1 नहीं लेता, ये इसका 1/4 या फिर कभी-कभी हाफ भी ले लेता है, और जो बचता है वो मैं पी लेती हूँ साथ में।
मिल्क पिलाने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत सारे तरीके अपनाने पड़ते हैं, क्योंकि मिल्क ऐसी चीज़ है जो इस टाइम पे, इस एज में बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। प्रॉपर ग्रोथ के लिए मिल्क से बच्चों को कैल्शियम मिलता है, जो बच्चों की बोन्स के लिए सपोर्ट करता है। तो मैं ट्राई करती हूँ कैसे भी थोड़ा बहुत पी ली, थोड़ा ही पिए बट पिए ज़रूर। आफ्टर मिल्क में घर को वॉश कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पे पिजन बहुत ज़्यादा पोटी करते थे, मुझे डेली इस पार्ट को वॉश करना पड़ता है अच्छे से। तो रुद्र मेरी हेल्प कर रहा था आज। एंड अभी मैं breakfast बनाने के लिए आ गई और आज breakfast में मैं इसके लिए ब्रेड पकौड़ा बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे बेसन लिया, हल्दी ऐड करूँ, नमक ऐड करूँ, थोड़ी सी हींग, red chilli powder, black chilli powder. मैं थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका घोल बना लूँगी। जो घोल हम बना रहे हो ना ज़्यादा पतला होना चाहिए ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए, कंसिस्टेंसी नॉर्मल होनी चाहिए इसकी। एंड साथ में मैंने ब्रेड ले रही हूँ, यहाँ पे मैं वाइट ब्रेड यूज में ले रही हूँ, जिसे मैंने चार पीस में कट कर लिया। इससे क्या होगा कि हैंडी हो जाता है बच्चों को यूज में लेने के लिए, छोटे छोटे पीस होता है तो ये खुद से उठा के खा लेते हैं। एंड ये जो रेसिपी है ना वो बहुत ईजी रेसिपी है और उन लोगों के लिए स्पेशली अच्छी है कि जो breakfast में थोड़ा ऑयली कम खाना पसंद करते हैं। और एंड ये जो breakfast है आप बच्चों के साथ साथ अपने लिए भी बना सकते हो, हेल्दी भी है, ऑयली भी नहीं, क्योंकि मैं बहुत कम ऑयल में यहाँ पे ब्रेड पकौड़ा बना रहा हूँ। तो जब भी मेरी इच्छा होती है ब्रेड पकौड़े खाने की तो मैं इस टाइप से ही बनाती हूँ, कम ऑयली होता है तो मेरे लिए भी नुकसान नहीं करता और रुद्र भी खा लेता है और बन भी ईजी जाता है, इतना टाइम नहीं लगता क्योंकि इसे ज़्यादा देर तक डीप फ्राई भी नहीं करना पड़ता और हमारी जो ब्रेड पकौड़े खाने की इच्छा होती है वो भी इससे पूरी हो जाती है। यहाँ पे ब्रेड पकौड़े बन के तैयार है। मैं इसे केचप के साथ यहाँ पे सर्व कर रही हूँ। आप ग्रीन चटनी रख सकते हो, केचप रख सकते हो। मुझसे बहुत ज़्यादा ही पूछा जाता है कि हम बच्चों को सॉलिड खाना कैसे सिखाएं, जैसे कि चपाती वगैरह। हमारा बच्चा अभी तक चपाती नहीं खाता, वो इतना बड़ा हो गया तो क्या होता है कि हम बच्चों को सेम कंसिस्टेंसी का खाना देते जाते हैं, जैसे वो बड़े होते जाते हैं तब भी हम उसे मिक्स्ड फूड ही खिलाते जाते हैं। एक एज के अकॉर्डिंग आप बच्चों के खाने में चेंजेस लाते जाइए, जैसे कि आप पहले बहुत पतला खिला रहे होते फिर धीरे धीरे उसकी कंसिस्टेंसी बढ़ाते जाइए। इससे क्या होता है बच्चा उस कंसिस्टेंसी का यूज टू होने लगे, उससे पहले आप उसकी कंसिस्टेंसी चेंज कर दो, धीरे धीरे उसे सॉलिड देना स्टार्ट करो। जैसे कि आप खाना खा रहे हो तो उसे चपाती का टुकड़ा दे दीजिए, है ना, आप उसे ऑफर करते रहिए। हो सकता है बच्चे को शुरू में थोड़ा अजीब लगेगा, वॉमिट कर देगा, निकाल देगा, तो हम क्या करते हैं फिर से उसके लिए मिक्स्ड फूड ले आते हैं कि बच्चे ने नहीं खाया तो उसे खिला देते, बट ऐसा मत कीजिए। फर्स्ट के बाद में ये हाफ एन आवर तक खेलता रहा, उसके बाद में मैं इसे नहलाने लेके जा रही थी, बट आज इसका नहाने का मूड नहीं हो रहा था। पहले ही बोल रहा था कि नहीं मैं यहाँ पे स्टडी करूँगा, मतलब कुछ लिखूंगा पेन से, तो बस वो उसी में लगा हुआ है।
ओके, इसका नहाना फिनिश हो गया, नहला के मैंने रेडी कर दिया और इसने सारे सामान फैला दिए। कुछ देर ये यहाँ पे बैठ के खेलेगा। क्या कर रहे हो आप?
काम।
क्या काम कर रही हो बेटा?
ओके, ये अपने टॉय जिस बॉक्स में डाल रहे हैं। ओहो, कूड़े की गाड़ी बहुत बड़ी है आपकी। ये नहीं आ रहे, इसमें इसके सामान नहीं आ रहे। ये नहीं आ रहा, ये भी नहीं आ रहा, ये आ रहा है। बाबू पोटी किसने कर दी आपके हाथ पे? देखो, दिखाओ मम्मम को जब भी तो। ओहो, अब तो गंदे गंदे हो गए अब। <laughs> तो वॉश करके आओ, जाओ वॉश करो।
एंड मैं इसे थोड़ी देर के लिए लेके बैठी हूँ पढ़ने के लिए और यहाँ आज मैं इसको लिखना सिखा रही हूँ। मैं डेली इसको थोड़ा देर लिखना सिखाती हूँ, जैसे कि लिखना सीखे, बट मुझे नहीं समझ में आ रहा मैं इसको कैसे लिखना सिखाऊँ, किस तरीके से बच्चों को लिखना सिखाते हैं। मेरे को ऐसा लगता है सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट मुझे यही हो रहा है कि इसको लिखना सिखाना। आप लोग किस तरीके से अपने बेबी को लिखना सिखा रहे हो मेरे साथ प्लीज़ शेयर कीजिए। हो सकता है आपका आइडिया मुझे अच्छा लगे और मैं रुद्र के साथ वो ट्राई करूँ। समर आ चुका है, इस टाइम पे बच्चों की बॉडी को हाइड्रेट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसलिए आप बीच बीच में बच्चों को ज़रूर पानी पिलाइए। अगर बच्चा मांग लेता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी मांगते, जब भी आप पानी पी रहे हो या फिर आपको याद आता है उस वक्त बच्चों को पानी ज़रूर पिलाइए। इस एज में बच्चों को एक से दो लीटर के समथिंग तो एटलीस्ट पानी पीना ही चाहिए। बट हाँ, आपका बेबी जितना भी पीता है उसे पानी ज़रूर पिलाइए, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा पानी दीजिए, वरना हो सकता है बच्चों में इस टाइम पे डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो जाए। तो डिहाइड्रेशन से बचने के लिए बच्चों को इस टाइम पे पानी पिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड आज मैं उसे वही लंच दे रही हूँ जो हम लोग कर रहे थे। मैंने उसे चपाती रखी, आलू गाजर की सब्जी, साथ में दही एंड सैलेड में मैंने उसे कुकुम्बर दिया है। टाइम हो गया ट्वेल्व थर्टी और इसका लंच अभी थोड़ी देर में फिनिश हो जाएगा। लंच होने के बाद में ये वन थर्टी तक सो जाता है। तो इस तरीके से रुद्र का डे जाता है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो पे कमेंट कीजिए और मुझे बताइए कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा।